Welcome to my kitchen. आज मैं आपके साथ होली स्पेशल दही बड़े की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, जिसमें मैंने ब्रेड का इस्तेमाल किया है। ब्रेड का इस्तेमाल करने से दही बड़े सुपर super soft बनते हैं। तो सबसे पहले मैंने एक कप उड़द दाल लिया है, जिसे मैंने धोकर अच्छी तरह से पाँच घंटे सोख करके रख दिया है। एक कप उड़द दाल के साथ मैंने दो ब्रेड लिया है। सबसे पहले मैं ब्रेड के स्लाइस को काट लूँगी और ब्रेड के छोटे छोटे टुकड़े कर लूँगी। उड़द दाल को हम हल्का दरदरा सूजी के मोटाई के अनुसार कम से कम पानी डालकर पीस लेंगे। देखिए, दाल पीसने के बाद दाल की कंसिस्टेंसी ऐसी होनी चाहिए। इसके बाद हम ब्रेड को भी मिक्सर में डालकर दो से तीन चम्मच पानी के साथ इसे भी इसी कंसिस्टेंसी की पीस लेंगे। अब हम इसमें, इस बैटर में स्वाद अनुसार नमक, आधा चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर, आधा चम्मच गोलकी पाउडर डाल देंगे। अगर आप चाहें तो ड्राई फ्रूट्स का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आप चाहें तो इसमें काजू किशमिश भी डाल सकते हैं। अब हम इस बैटर को एक ही डायरेक्शन में लगभग पाँच से आठ मिनट तक चलाते हुए फेंटेंगे, जिससे कि बैटर फूल जाए। लगातार चलाते रहने से बैटर काफ़ी अच्छा फ्लफी हो जाएगा। बैटर अच्छी तरह से फूल गया है कि नहीं, यह चेक करने के लिए हम एक बाउल में पानी लेकर चेक करेंगे। सबसे पहले हम इसे पाँच से आठ मिनट तक अच्छी तरह से फेंटेंगे। अब हम एक छोटे कटोरे में पानी लेंगे और बैटर का थोड़ा सा क्वांटिटी डाल के देखेंगे। बैटर डालते ही यह पानी में ऊपर तैरने तैरने लगा। ऐसा तैरना इतना ही होना चाहिए, अगर तैरे नहीं तो आप इसे और फेंटें। इसके बाद हम कढ़ाई को गैस पर चढ़ाएँगे और <clears throat> रिफाइंड ऑयल डालकर अच्छी तरह से गर्म करेंगे। जब रिफाइंड ऑयल गर्म हो जाए तब हम फ्लेम को स्लो कर लेंगे। इसमें हम बैटर का थोड़ा सा डालकर चेक कर लेंगे कि तेल अच्छी तरह से गर्म हुआ है कि नहीं। अभी तेल अच्छी तरह से गर्म नहीं हुआ है तो हम इसे थोड़ा और गर्म होने देंगे। जब तेल गर्म हो जाए अच्छी तरह से तब हम फ्लेम को मीडियम कर देंगे और तेल में बैटर की छोटी छोटी बड़ियाँ डाल देंगे। आप अपने पसंद के अनुसार वड़े बड़ा या छोटा बना सकते हैं। छोटे वड़े बनाने से वो अच्छी तरह से फ्राई होते हैं और फूल भी जाते हैं। मैं यहाँ छोटे छोटे वड़े बना रही हूँ तो इस तरह से तेल में हम छोटे छोटे वड़े डाल देंगे। ध्यान रखना है कि हम कढ़ाई में ज़्यादा वड़े ना डालें ताकि वो एक दूसरे से चिपके नहीं। जब वड़े थोड़ा थोड़े सिके दिखने लगे तब हम इसे चम्मच या छनौटे से उलट पलट लेंगे और इसे गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे।
वड़ों को फ्राई करने के लिए चपटे तले के बर्तन का इस्तेमाल करें। देखिए, मैंने यहाँ फ्राइंग नॉन स्टिक कढ़ाई लिया है जिसका बॉटम चौड़ा होता है। रेगुलर कढ़ाई का बॉटम काफ़ी डीप होता है, जिसके कारण इसमें तेल काफ़ी अधिक लगता है। चौड़े बॉटम के बर्तन में कोई भी चीज़ फ्राई करने में हम कम तेल में ही फ्राई कर सकते हैं। तो इस तरह से मैंने वड़े डाल दिए हैं और इसे हम बिना हिलाए थोड़ी देर कुक होने देंगे। जब लगे कि वड़े पलटने से वे चिपकेंगे नहीं, तब हम सावधानी के साथ इसे किसी स्पैचुला या चम्मच से, आप अगर पहली बार बना रहे हो तो चम्मच से एक एक करके वड़ों को पलटें। मैंने यहाँ स्पैचुला से ही पलटा है, लेकिन अगर आप पहली बार बना रहे हो तो इसे किसी चम्मच से, सूखे चम्मच से पलटें। ध्यान रखें कि इसमें पानी का एक भी ड्रॉप नहीं जाना चाहिए। अगर पानी का ड्रॉप गया तो तेल उड़ने लगेगा और आप जल सकते हैं। तो इस तरह से उलट पलट कर मीडियम फ्लेम पर हम तलते हुए वड़ों को गोल्डन ब्राउन होने देंगे। वड़े तलने में आठ से दस मिनट लग जाएँगे। फ्लेम को हाई करके वड़े ना फ्राई करें। अगर फ्लेम को हाई करके वड़े फ्राई करेंगे तो वो ऊपर से गोल्डन हो जाएगा, मगर अंदर से कच्चा रह जाता है। तो वो वड़े को जब हम पानी में डालेंगे तो अंदर से अच्छा, उसका फ्लेवर अच्छा नहीं लगेगा। इसलिए हमें मीडियम टू लो फ्लेम पर वड़ों को तलते हुए गोल्डन ब्राउन करना है। जब वड़े गोल्डन ब्राउन हो जाएँगे तब हम इसे स्पैचुला पे उठाकर किनारे तरफ़ से तेल को कढ़ाई में ही छोड़ते हुए वड़ों को प्लेट में निकाल लेंगे। मैंने यहाँ तीन तीन चार चार करके वड़ों को निकाल लिया है। सारे वड़े निकालने के बाद हम तेल में फिर से वड़े को डाल देंगे। अगर तेल का हीट कम हो तो गैस का फ्लेम बढ़ाकर तेल को अच्छी तरह से गर्म कर लें और उसके बाद फ्लेम को मीडियम टू लो करके उसमें फिर से वड़े डालें। इसी तरह से हम सारे वड़े तल लेंगे। वड़ों को तलने के बाद हम इसे सोक करने के लिए रखेंगे। वड़ों को सोक करने के लिए हम रूम टेम्परेचर या नॉर्मल टेम्परेचर पर पानी को ले लेंगे और पानी में लेकर पानी में जितनी ज़रूरत हो आपको वड़े के लिए उतने दही वड़े के लिए जितने वड़ों की ज़रूरत हो उतने वड़े को आप पानी में सोक करें और बचे हुए वड़ों को आप फ्रिज में स्टोर करके चार से पाँच दिन रख सकते हैं। वड़ों को पानी में रखने के बाद इसे चार से पाँच घंटे तक सोक होने देंगे, जिससे कि ये फूल के डबल साइज़ में हो जाए। देखिए, वड़े अपने साइज़ से डबल हो गए हैं। अब जितने वड़ों को आप सर्व करना चाहते हैं उतने वड़ों को हल्का हाथ से प्रेस करके पानी निचोड़ ले। ज़्यादा ज़ोर से ना दबाएँ, वड़े काफ़ी सॉफ्ट है, वो टूट सकते हैं। तो इस तरह से मैंने वड़ों को दबाकर एक प्लेट में ले लिया है।
वड़े पर डालने के लिए मैंने दही को मोटी छन्नी से छान लिया। आप चाहें तो दही को अच्छी तरह से फेंट सकते हैं। अगर आप मीठा खाना पसंद करते हो तो दही में पिसी हुई चीनी भी डाल सकते हैं। आप अपने पसंद के अनुसार ज़्यादा या कम जैसे आपको दही पसंद हो उस अनुसार से दही को वड़े पर डाल लीजिए। वड़ों पर डालने के लिए मैंने दो तरह की चटनी बनाई है। एक धनिया पुदीने की चटनी है, जिसे मैंने दही और हल्दी दही और जीरा पाउडर नमक डाल के बनाया है। सारे वड़ों पर हम थोड़ी थोड़ी सी हरी चटनी डाल देंगे। इसके बाद मैंने इमली की खट्टी मीठी चटनी बनी है। अपने पसंद के अनुसार ज़्यादा या कम आप चटनी का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इमली की खट्टी मीठी चटनी को भी हम डाल लेंगे। उसके बाद मैंने यहाँ भुना हुआ जीरा, भुना हुआ मिर्च पाउडर तैयार किया है और काला नमक रखा है। आप चाहें तो सारे मसालों को एक साथ मिला के रख सकते हैं। मैंने यहाँ दिखाने के लिए सारे मसालों को अलग अलग रखा है। आप अपने पसंद के अनुसार इस <clears throat> मसालों को स्प्रिंकल कर लें और दही वड़े सर्व करने के लिए तैयार हैं। तो इस तरह से आप भी दही वड़े बनाएं और इस तरह से सर्व करें और मुझे कमेंट में बताएं कि आपको मेरे दही वड़े के रेसिपी कैसी लगी। तो आप कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ना किए हों तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और मेरे वीडियोस पसंद आते हों तो मेरे वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।